Hi hello everyone, welcome and welcome back to my YouTube channel. मैं हूं हर्षिका एंड यस, मैं डिस्कस करूंगी सीए रिजल्ट डायलमा। तो ये सीए रिजल्ट डायलमा क्या है, एक्चुअली किस बारे में मैं बात करना चाह रही हूँ, कैसा ये डायलमा है एंड uh, कितना ज़्यादा इम्पैक्ट करता है ये डायलमा हमारे सीए के जर्नी में। सो, जो कन्फ्यूज़न है, जो डायलमा है वो ये है कि लाइक रिजल्ट्स आने से पहले लाइक जिनके Group 1 क्लियर है, ठीक है, या ग्रुप टू क्लियर है, जिनके uh, कोई भी सिंगल ग्रुप क्लियर है एंड उन्होंने ग्रुप एक ग्रुप के लिए अपीयर किया है एंड तो उनके लिए तो लाइफ बहुत ईजी है, ठीक है। वो रिजल्ट का वेट करेंगे एंड वेट करेंगे, उसके बाद रिजल्ट देखेंगे, जैसा होगा पॉजिटिव आएगा तो उनकी लाइफ चेंज हो जाएगी एंड नेगेटिव आएगा तो उनको हार्डवर्क करना होगा। सी तो यहाँ कोई डायलमा है ही नहीं, जिनका एक भी ग्रुप क्लियर है, आइदर वो Group 1 हो या ग्रुप टू हो। मैं both C A inter and C A final दोनों की बात कर रही हूँ। बट डायलमा एंड कन्फ्यूज़न की बात कहाँ अराइज होती है, जब आपके बोथ ग्रुप पेंडिंग है एंड आपने किसी एक ग्रुप के लिए एग्जाम अपीयर किया है, आइदर आपने Group 1 के लिए अपीयर किया हो या तो आपने ग्रुप टू के लिए अपीयर किया हो। तो अब डायलमा अराइज कहाँ होता है कि अब क्वेश्चन क्या है, सी क्या मुझे रिजल्ट तक वेट करना चाहिए या मुझे जो है वो सेकंड ग्रुप की या जो भी आपका ग्रुप पेंडिंग है उसके क्लासेस ले लेनी चाहिए। तो प्रॉब्लम ये अराइज होती है। तो लाइक ये प्रॉब्लम जो है बहुत कॉमन है। अगर आपने एक ग्रुप का एग्जाम दिया है एंड उसके बाद आपको ये कन्फ्यूज़न हो रही है कि क्या मैं रिजल्ट का वेट करूं या फिर मुझे क्या करनी चाहिए, जो पेंडिंग ग्रुप है उसके क्लासेस ले लेनी चाहिए, उसकी पढ़ाई स्टार्ट करनी चाहिए। तो सी मेरा एक्सपीरियंस क्या कहता है एंड मेरा जो जर्नी था एंड मैं अपनी जर्नी से जितना भी गो थ्रू हुई हूँ तो उस हिसाब से मैं अपने एक्सपीरियंस से आपकी हेल्प करने की कोशिश करूँगी। सी अगर आपको ऐसा लगता है कि जिस भी ग्रुप का आपने एग्ज़ाम दिया है उसके पासिंग जो परसेंटेज है या पासिंग आप कह लीजिए प्रोबेबिलिटी जो है वो फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा है, मतलब आप मैक्सी मैक्सिमम बहुत ज़्यादा आपका एश्योरेंस है कि हाँ मेरा ये ग्रुप क्लियर हो जाएगा, then आप परचेज़ करिए जो भी आप पेंडिंग ग्रुप है उसकी आप क्लासेस परचेज़ करिए। बट अगर आपके एग्ज़ाम्स जो है वो ओके ओके गए हैं, ठीक है, एंड आपको फिफ्टी फिफ्टी चांसेस हैं कि हाँ हो भी सकता है नहीं भी हो सकता, लाइक ऐसा वाला सिचुएशन है, तो आपको क्लासेस दूसरे ग्रुप की आप परचेज़ करने की ज़रूरत नहीं है। मैं इसलिए कह रही हूँ कि क्योंकि जब आपके सीए फाइनल के बोथ ग्रुप पेंडिंग होते हैं तो लाइक आपके मन में हमेशा ये क्वेश्चन अराइज होता है कि क्या मैं सीए बनूंगा बनूंगी या फिर क्या मैं सीए नहीं बन पाऊँगा या फिर नहीं बन पाऊँगी, एज अ केस में भी। तो लाइक ये क्वेश्चन हमेशा आपके मन में अराइज होता है क्या मैं सीए बनूंगा या बनूंगी जब आपके बोथ ग्रुप पेंडिंग होते हैं। बट जब आपका कोई एक सिंगल ग्रुप क्लियर हो जाता है ना तो वहाँ पे if and but की कोई चांसेस नहीं होते। मैं बता रही हूँ कोई भी चांसेस नहीं होते। अब आपके मन में जो है वो फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा एश्योरेंस है कि यस मैं सीए क्लियर करके ही रहूँगा या सीए क्लियर करके ही रहूँगी, ये चांसेस जो है वो बहुत ज़्यादा हो जाते हैं एंड आपका जो कॉन्फिडेंस लेवल है वो बहुत बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाता है। तो जिनके बोथ ग्रुप पेंडिंग है एंड वो उनके पास ये डायलेमा चल रहा है कि हाँ मैं क्या करूँ, जो पेंडिंग ग्रुप है उसकी क्लासेस लूँ या फिर मैं रिजल्ट का वेट करूँ, तो अपने आप से आप क्वेश्चन करिए, अपने आप को खुद एनालाइज करिए कि हाँ अगर आपके एग्ज़ाम्स जो हैं वो बहुत अच्छे गए हैं एंड पासिंग चांसेस बहुत ज़्यादा हैं, then आप दूसरे ग्रुप पे अपना लाइक like, अपना जो फोकस है वो शिफ्ट करिए। बट अगर थोड़ा सा भी डायलमा है, थोड़ी सी भी कन्फ्यूज़न है, फिफ्टी फिफ्टी चांसेस लाइक लग रहा है, तो फिर आप वहाँ पे बिल्कुल टाइम वेस्ट मत करिए, क्योंकि आप जिस ग्रुप के लिए अपीयर हुए हैं, जिसकी पढ़ाई आपने की है, उसी ग्रुप पे फिर आपको स्टिक रहना है, उसी ग्रुप पे फोकस करना है एंड रिजल्ट तक वेट करना है। लाइक like क्या होता है ना कि हम एक क्लासेस दो क्लासेस ऐसे परचेज़ कर लेते हैं एंड उसके बाद फिर रिजल्ट जो है अकॉर्डिंगली नहीं आता जैसा आपने सोचा है, वो क्लासेस बिल्कुल वेस्ट हो जाती हैं, क्योंकि फिर आप उसी ग्रुप के लिए प्रिपेयर करोगे, ठीक है, एंड जो आपने क्लासेस परचेज़ की हैं वो टोटली पैसा और टाइम सब कुछ वेस्ट हो जाता है। तो I hope कि मैं आपको अपनी जो बात है वो समझा पाई हूँ एंड अकॉर्डिंगली आप सब लोगों का अपना डिसीज़न होता है कि हाँ, क्योंकि सबकी लाइफ अलग है, सबके लाइफ में अलग अलग सिचुएशंस हैं, तो शायद बहुत लोगों की लाइफ में जो मैं बता रही हूँ ये चीज़ें जो है वो कंपैटिबल ना हो। बट मोस्टली जो मेरा एक्सपीरियंस रहा है, क्योंकि लाइक मैंने भी क्लासेस एक एक सब्जेक्ट की दो दो बार क्लासेस ली हैं। प्रॉब्लम क्या थी कि लाइक Group वन क्लियर नहीं हुआ था एंड ग्रुप टू की क्लासेस लेना स्टार्ट कर दिया था। तो जब तक Group वन नहीं क्लियर हुआ, ग्रुप टू की क्लासेस आपने ले ली, ठीक है, उसके बाद फिर लाइक कोर्स भी चेंज हो गया, सिलेबस चेंज हो गया, this that, वो चीज़ें अलग हो गई। बट उसके पहले भी जब आपने इतने पहले इतनी पहले क्लासेस ले रखी होती हैं तो आपको सब कुछ भूल जाता है, तो आपको फिर से दोबारा मेहनत करनी पड़ती है, फिर से क्लासेस लेनी होती है। तो I hope कि मैं आपको थोड़ा सा भी आपके लाइफ में, आपकी जर्नी में थोड़ा सा भी कुछ अपना एक्सपीरियंस से कुछ वैल्यू एडिशन कर पाई होंगी। So thank you for watching this video. अगर ये वीडियो अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर लीजिएगा। Thank you.